So friends, good evening. हाजिर हूँ मैं आपके सामने मनीष। बात करते हैं मैच के अपडेट को लेकर के। So as of now Australia has already played eleven overs and they have made fifty two runs at the expense of no wickets. अभी तक कोई विकेट्स नहीं गिरे हैं। बात करें, पीछा कर रहे हैं, तीन सौ बावन रन भारत ने बनाए हैं, तीन सौ तिरपन रन, तीन सौ तिरेपन रन चाहिए ऑस्ट्रेलिया को ये मैच जीतने के लिए। तो ऐसे में ग्यारह ओवर पे बावन रन, नो विकेट्स, ये क्या सजेस्ट करता है कि ऑस्ट्रेलिया के दिमाग में क्या चल रहा है। सो, अगर मेरी माने तो मुझे ये साफ क्लियर दिख रहा है, Australian side were at point of time nine overs हुए थे और उनतीस रन पे थे। जो पिछला ओवर हार्दिक पांड्या का था, जो टेंथ ओवर था, उसमें उन्नीस रन उन्नीस रन ऑस्ट्रेलिया ने बनाए। तो इस लिहाज से देखा जाए तो ये क्लियरली यहाँ पे समझ में आ रहा है कि ऑस्ट्रेलिया को पता है कि ये टारगेट बहुत ही टफ है, three fifty three is not a easy target, so they are just playing their natural game and uh, and trying specifically to save their wickets, क्योंकि यहाँ पे विकेट्स सेव करके वो आगे बढ़ सकते हैं। तो ये यहाँ पे बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है। और अभी तक अगर हम देखें तो वार्नर छत्तीस बॉल खेल के उन्नीस रन बनाए हैं उन्होंने, और इकतीस बॉल खेलकर कप्तान आरोन फिंच ने बत्तीस रन बनाए। तो क्लियर ये समझ में आ रहा है कि विकेट सेव करके ऑस्ट्रेलिया रन्स बना रहा है। कोशिश यही रहेगी कि आने वाले ओवर्स में ये जो टेन ओवर्स होंगे, यानी अभी ग्यारह ओवर हो चुके हैं, आने वाले नौ ओवर्स यानी ट्वेंटी ओवर्स तक बहुत ही क्रूशियल रहने वाला है, क्योंकि अगर ट्वेंटी ओवर्स तक ऑस्ट्रेलियन साइड एक सौ बीस प्लस रन्स तक नहीं पहुंचता है, या इवन हंड्रेड तो डेफिनेटली कर ही लेगा, पर एक सौ बीस प्लस या एक सौ तीस तक नहीं जाता है, तो definitely India has has a chance here. तो ये यहाँ पे समझने वाली चीज़ होगी। मेरे ख्याल से कोहली ये बात अच्छे तरीके से जानते होंगे कि अब के जो रिमेनिंग ट्वेंटी, यानी यूँ समझिए कि ट्वेंटी ओवर्स तक का जो मैच है बहुत क्रूशियल है। ऑलमोस्ट यहाँ काफ़ी हद तक ये डिसाइड हो जाएगा कि ऑस्ट्रेलिया किस तरीके से इस मैच में लीड कर रहा है और कहाँ तक जा पाएगा। तो ये देखना अभी काफ़ी दिलचस्प होगा। तो मैं आपके साथ फिर से मौजूद रहूँगा at the end of twenty overs with a update. Let's see, hope तो यही करते हैं कि इंडियन बॉलिंग कुछ विकेट्स जल्द से जल्द ले पाए, सो that India has higher chances of winning this match, though I am very much hopeful कि इंडिया ये मैच डेफिनेटली जीतेगा, no matter how, but yes, India is gonna India is gonna win this match. So let's hope for the best, and I will be back with you at the end of twenty overs. Till then, hope for the best. Thank you.